हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग? तो फ्रेंड्स फिर से मैं आप लोगों के लिए एक नई वीडियो लेके आया हूँ। इस वीडियो के अंदर आप बात करेंगे आईवीपी क्या होता है, इसके प्रिकॉशंस क्या होते हैं, क्या क्या चीज़ होती है, मतलब आप बेसिक्स कवर कर लेंगे आप आईवीपी का ये क्या सीन होता है। तो इसका सिंपली फुल फॉर्म है इंट्रावीनस पाइलोग्राम। ठीक है गाइस, अगर कोई भी आपसे पूछ ले IVP Intravenous Pylogram, तो ये ये ऐसी स्टडी है जिसके अंदर ना आप K U B kidney ureter and bladder, इन चीज़ों की आप क्या करते हैं, स्टडी करते हैं और एक सीरीज लेते हैं एक्सरेज की। एक ले लिया, एक मिनट बाद, दो मिनट बाद, तीन मिनट बाद, आधा घंटा, पौना घंटा, ये अपना बोल सकते हो एक घंटा से लेकर अपना चौबीस घंटा तक ये प्रोसीजर अपना चलता है। जितना ये डिपेंड करता है कि पेशेंट के ऊपर की वो कॉन्ट्रास्ट की जो भी उसके बॉडी के अंदर रिएक्शन हो रही है, किस किस थ्रू हो रहा है, वो उस केस पे डिपेंड करता है क्या उसका केस है। और इसी आईवीपी के अंदर ना अपने को साइज़ का पता चल जाएगा, शेप का और पोजीशन का पता चल जाएगा के यू बी, ठीक है। और उसके साथ साथ अपने को जो भी इनके किडनी के फंक्शन है ना, के यू बी की बात होगी ना, इसके जो भी चीज़ें उनके बिल्कुल अपने को फंक्शन पता चल जाएगा। और इस केस के अंदर ना आप एक डाई देते हैं जिसको कॉन्ट्रास्ट मटेरियल या फिर कॉन्ट्रास्ट मीडिया बोलते हैं, और वो क्या करते हैं अपने वेन के थ्रू, हाथ हाथ के थ्रू अपन देंगे और फिर कॉन्ट्रास्ट देने के बाद अपन तीन चार एक्सरे करेंगे। उस वो एक्सरे की फ्रीक्वेंसी क्या है वो मैं आप लोगों के लिए सेपरेट वीडियो बना दूंगा आईवीपी की स्पेशल, ठीक है गाइज। Then ये कह रहा है कि कोई भी डिजीज़ हो गया यूरिनरी ट्रैक्ट का, जैसे किडनी स्टोन हुई, ट्यूमर हुई या कोई इन्फेक्शन हो गया, उस केस के अंदर अपने को आईवीपी करना पड़ेगा, ठीक है गाइज। और कई बार क्या होता है आप सीटी और अल्ट्रासाउंड भी कर देते हैं, जैसे फर्दर उस चीज़ को एक बार कर लिया लेकिन अपने को डाउट रहता है कि यार ये डाउट है, तो उस केस के अंदर फिर भी अपने को ज़्यादा जानने के लिए आप क्या करेंगे, सीटी और अल्ट्रासाउंड सजेस्ट कर देगा डॉक्टर अपने को। और जैसे कोई भी अपने को ट्यूमर वगैरह हुई ना, उसको अपन एक तो मेजर कर सकते हैं कितनी बड़ी आईवीपी में, और फिर उसको एक प्रॉपर लोकेट कर देंगे। ये सर्जरी वाले केस के लिए है, ये चीज़ हो गया गाइस, ठीक है। और अगर आईवीपी होने से पहले अगर आपकी आईवीपी हो रही है तो अगर आप प्रेग्नेंट हो तो आप डॉक्टर को बताओगे, अगर आप ब्रेस्ट फीड कर रहे हो तो बताओगे, या फिर कोई भी इंट्रायूटेराइन डिवाइसेज है तो बताओगे, या उसके साथ साथ कोई भी आपको आयोडीन जो भी डाई होगी, आयोडीन से कोई एलर्जी होगी, या फिर कोई भी एलर्जी के रिएक्शंस होते हैं, जैसे कोई मक्खी वगैरह खा जाती है आपको तो एविल वगैरह लेते हो, उस केस के अंदर आप डॉक्टर को बताओगे कि मेरे को ये होता है। उसके साथ कोई भी अगर डायबिटीज़ के पेशेंट हो या फिर कुछ आप दवाइयाँ वगैरह खा रहे हो आप जो भी, ठीक है, एनजाइटी वगैरह की दवाइयाँ ले रहे हो तो आप डॉक्टर को बताओगे, जो भी आपका सीनियर होगा उसको बता देना, वो जो भी प्रोसीजर होगा आपको बता देगा। उसके बाद फिर कोई आपका किडनी फंक्शन भी प्रॉपर होना चाहिए, ठीक है गाइज। इसके लिए यूरिया क्रिएटिनिन आप चेक कर लेते हैं, वो बात अलग है, लेकिन आपको एक बार डॉक्टर को बता देना होता है। या फिर अगर आप रेडियोलो रेडियोग्राफर हो तो आपको ये चीज़ चेक कर लेनी है कि ये अगर पेशेंट के अंदर ये केस तो नहीं है, आपको पूछना पड़ेगा, कोई दिक्कत नहीं है। ये जो भी अपने जो रेडियोलॉजी के डिपार्टमेंट में रेडियोलॉजी डिपार्टमेंट में ऑफिसर्स होते हैं वो ये चीज़ करते हैं गाइज। Then वो ना अपने को ज्वेलरी वगैरह होगी अपने पास, कोई भी एक्स्ट्रा चीज़ें ना वो सारी निकाल देनी है, और हो सकता है तो अपने को हॉस्पिटल ही गाउन प्रोवाइड कर देगा, वो गाउन अपने को डाल लेना है गाइज। देन ये कह रहा है कि आपको जो भी आपका पेशेंट होगा उसको आपको टेबल पे लेटा देना है, उसकी बैक साइड, और फिर अपने एक्सरे लेंगे। और ये एक्सरे ना इस तरह आप इंटरवल दिया जाएगा कि जिस तरह आप पूरा यूरिनरी ट्रैक्ट को आप ट्रैक कर लें, क्या उसकी जो मेटाबॉलिक रेट है उस पेशेंट का, उसके अकॉर्डिंग आप चेक कर लेंगे, और उसके बाद अपन जो भी इमेजिंग है वो प्रोसेस फॉलो हो जाएगा वहाँ। देन ये बात कह रहा है गाइज कि अपन पेशेंट को एक या तो हो सकता है टेढ़ा करते हैं एक तरफ लेफ्ट राइट साइड, उसको उल्टा होने के लिए बोलेंगे, जिस तरह उसकी स्टडी करी है ना, क्या चीज़ अपने को कहाँ से देखनी है ये वहाँ डिपेंड करता है। ये ऐसे बहुत कम दे, केस देखने को मिलेंगे जहाँ अपने को पेशेंट को टेढ़ा करना पड़ता है, लेकिन मेनली ना आपको देखने को मिल जाएगा। अगर सौ में से आपको लगभग पचास केस हो सकता है ना, दस केस अगर आप एक दिन के करें तो दस में से एक आधा केस ऐसा होगा जिसके अंदर अपने को लेटरल या फिर ओब्लिक वगैरह ऐसे व्यूज लेने पड़ सकते हैं, ठीक है। देन अगर ये जिस टाइम अपना ये प्रोसीजर वाला उस टाइम आप एक कंप्रेशन बैंड का यूज़ करते हैं। जो ये कंप्रेशन बैंड क्या करता है, जो भी अपना प्रेशर वगैरह होता है ना यूरिन का, उसको मेंटेन करते करके रखेगा, जिससे क्या होगा अपने को प्रॉपर इमेज मिल जाएगी, क्योंकि वो जो अपन डाई दे रहे हैं, कॉन्ट्रास्ट दे रहे हैं, वो वो पास हो जाएगा, लेकिन अपने को वो पास होने नहीं देना है। देन ये कह रहा है कि अपने वहाँ रेडिएशन का रिस्क भी तो है, रिस्क वर्सेस बेनिफिट अपन हमेशा कैलकुलेट करते हैं रेडियोलॉजी के अंदर। वहाँ क्या हो सकता है, एक रिस्क तो कोई भी कई बार कॉन्ट्रास्ट देते तो पेशेंट को एलर्जी वगैरह हो सकती है, वो बात तो अलग है। अपने को ना जैसी आईवीपी होगी पेशेंट को डेढ़ से दो घंटा अपने जो भी सर्विलेंस के अंदर रखना, सामने बिठा सकते हो कॉरिडोर के अंदर, उसको ये नहीं बोलना कि वो कहीं चला जाए, क्या पता फ्रेंड्स आधा पौना घंटा बाद उसको कुछ रिएक्शन हो जाए, ये चीज़ वहाँ आपको ध्यान रखनी है। और यहाँ एक थोड़ा सा रिस्क रहता है, वो है अपना ये सेल्स को डैमेज करती है, क्योंकि रेडिएशन क्या करती है, सेल्स और बॉडी के टिश्यू उनको डैमेज करेगी, लेकिन ये इतनी लो लेवल में होते हैं कि इसको आप कैलकुलेट ही नहीं करते, लेकिन ये इतना कम है और जो अपने को रिजल्ट मिल रहा है ना वो बहुत बेस्ट है, तो इसलिए अपन रिस्क वर्सेस बेनिफिट मेथड का यूज़ करते हैं। तो आज की वीडियो में इतना गाइस, आपने ये सीख लिया कि आईवीपी के बेसिक्स चीज़ें क्या होती है। Okay, thank you friends, have a nice day.